Bsc 2nd year के 4th semester chemistry के एक और लेक्चर में आप सभी प्यारे बच्चों का स्वागत करता हूं। मैं हूं आपका भैया ऋषभ सिंह और आप सभी देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Rishi S Classes। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो हमारा पेपर है quantum mechanics and analytical technique, उसका जो यूनिट थर्ड है जिसका नाम है molecular spectroscopy, उसके अंतर्गत हम rotational spectrum को भी पढ़ चुके हैं। अब इस लेक्चर से हम शुरुआत करने वाले हैं अपने vibrational spectrum के लेक्चर्स को प्रोवाइड करना। इसमें भी आप सभी को vibrational spectrum में लगभग 8 से 10 लेक्चर्स मिलेंगे। उसके बाद हमारा vibrational spectrum भी कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद हम बढ़ेंगे रमन स्पेक्ट्रम की तरफ। ओके, चलिए हम शुरुआत करते हैं कि vibrational spectrum क्या होता है। बस अगर आप लोग पिछले लेक्चर्स को नहीं देखे हैं तो पूरे प्लेलिस्ट का लिंक आप सभी को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उन सभी लेक्चर्स को जाकर चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं, उससे आपका कॉन्सेप्ट बिल्ड हो जाएगा। चलिए अब हम बात करते हैं कि हमारे पास vibrational spectrum क्या होता है। पहले हम चीजों को समझ लेते हैं, उसके बाद हम इनके नोट्स पर बात करते हैं। ठीक है, इस बात का ख्याल रखना कि vibrational spectrum जो हमारे पास लिखा गया है, इसमें अगर ध्यान से समझा जाए तो हमारे पास बोला जा रहा है कि जब हमारे मॉलिक्यूल्स वाइब्रेट करेंगे तो वहां से हमारे पास जो स्पेक्ट्रम प्राप्त होगा उसी को ही हम कहते हैं vibrational spectrum. ओके, इतनी बातें आपको समझ में आ चुकी है। चलो अब आगे बढ़ते हैं। देखो, हमने यह बात किया था कि हमारे पास जो rotational spectrum होता है उसमें हमारे पास एक खास प्रकार का हमारे पास रेडिएशंस आते थे जो मॉलिक्यूल्स पर टकराते थे और मॉलिक्यूल्स के रोटेशन की वजह से जो हमारे पास एनर्जी के पैकेट्स रिलीज होते थे, जिनकी वजह से ही हमें स्पेक्ट्रम यानी कि रंगों का एक समूह मिलता था और उसी को ही हम कहते थे rotational spectrum. यानी कि हमारे पास जब मॉलिक्यूल्स रोटेट हो रहे थे अपने पोजीशन पर, तो इस वजह से हमारे पास rotational spectrum मिल रहा था। वैसे ही हमारे पास यहां पर अब हम बात करने हैं कि vibrational spectrum क्या होता है। तो vibrational spectrum में भी यही कॉन्सेप्ट है कि हमारे पास अगर एक मॉलिक्यूल है और उस पर, जैसा कि हम जानते हैं कि हमारे पास जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस होते हैं उनमें हमारे पास सबसे पहले होता है गामा रे, ठीक है, उसके बाद हमारे पास होता है एक्स रे, उसके बाद हमारे पास होता है इन, अल्ट्रावायलेट रे, ठीक है, अल्ट्रावायलेट रे, और उसके बाद हमारे पास क्या होता था, विजुअल रे, ठीक है, और इसके बाद हमारे पास होता था इंफ्रारेड रेडिएशन या इंफ्रारेड रे भी कह सकते हैं। उसके बाद हमारे पास क्या होता था, माइक्रोवेव्स होते थे, ठीक है, और इसके बाद हमारे पास क्या होते थे, इसके बाद हमारे पास होते थे रेडियो वेव्स। ये सभी चीजें हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो हमने बात कर लिया है कि जब हमारे पास अल्ट्रावायलेट रीजन में कोई भी स्पेक्ट्रम प्राप्त होता है तो उसे हम कहते हैं, उस रे के, इस रे की सहायता से जब हमें प्राप्त होता है तो उसे हम कहते हैं अल्ट्रावायलेट रे। और जब किसी भी हमारे पास rotational spectrum प्राप्त होता है तो उसके पीछे का लॉजिक होता है माइक्रोवेव्स। और जो हमारे पास विजुअल रेडिएशंस आप सभी को अगले लेक्चर में मिलने वाला है, विजुअल रेडिएशंस जो हमारे पास प्राप्त होते हैं उन्हें हम कहते हैं विजुअल स्पेक्ट्रम, तो वो हमारे पास विजुअल रे की वजह से होता है। अब यहां पर हम बात करने वाले हैं कि इंफ्रारेड रेडिएशन की सहायता से जब हमारे पास कोई भी स्पेक्ट्रम मिलता है तब उसे हम कहते हैं vibrational spectrum या फिर इंफ्रारेड स्पेक्ट्रम भी कहा जाता है। ठीक है, और हमने यह भी बात किया था कि जो हमारे पास rotational spectrum प्राप्त होता है वह माइक्रोवेव्स की वजह से होता है, इसलिए rotational spectroscopy को हम माइक्रोवेव्स स्पेक्ट्रोस्कोपी भी कह रहे थे। तो सेम प्रोसेस यहां पर भी अप्लाई होगा कि vibrational spectrum हमारे पास इंफ्रारेड स्पेक्ट्रोस्कोपी की वजह से, इंफ्रारेड रेडिएशंस की वजह से प्राप्त होता है, इसलिए हमारे पास जो vibrational spectroscopy होगा उसको हम इंफ्रारेड स्पेक्ट्रोस्कोपी भी कहेंगे। Okay, are you getting my point? चलो अब आगे बढ़ते हैं। हमारे पास जो यहाँ पर इंफ्रारेड रेडिएशंस होते हैं इनकी जो एनर्जी होती है, मैं यहाँ पर एनर्जी को ई से रिप्रेजेंट कर दे रहा हूं, मैं कलर थोड़ा चेंज कर लूं। इंफ्रारेड जो रेडिएशंस होते हैं इनकी जो एनर्जी होती है वह होती है one point nine nine into ten to power minus one kilo joule per mole होता है। ठीक है, ये सभी चीजें मैं ऑलरेडी समझा चुका हूं जब आप सभी को इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन वाला लेक्चर प्रोवाइड किया था। तो अब इतनी कम एनर्जी होती है इनके पास, जो हमारे पास इंफ्रारेड रेडिएशंस होते हैं इनके पास इतनी कम एनर्जी होती है कि जब ये किसी भी मॉलिक्यूल पर पड़ते हैं, let us suppose कि हमारे पास एक मॉलिक्यूल है जो कि इस एनर्जी लेवल पर उपस्थित है, ठीक है, जिसे हम नाम दे देते हैं कि ये हमारे पास ई वन है। अब यहां से यहां तक ये हमारे पास एक दूसरी एनर्जी लेवल है जिसे हम ई टू नाम दे रहे हैं। तो जो हमारे पास इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रे-, आ, हाँ, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस जो होते हैं वो जब इस मॉलिक्यूल पर पड़ते हैं तो इतनी कम एनर्जी इनके पास आती है कि ये इलेक्ट्रॉन, ये जो हमारे पास पार्टिकल है, इलेक्ट्रॉन है या फिर मैं कहूँ एटम होगा, वो हमारे पास इतनी कम एनर्जी को एब्जॉर्ब करता है कि वो यहाँ तक पहुंच ही नहीं पाता, इस ई टू एनर्जी लेवल तक पहुंच ही नहीं पाता, यानी कि इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशंस नहीं कर पाता है। ओके, समझ पा रहे हैं ना इस बात को? मतलब कि कहने का यह मतलब है कि हमारे पास जो यह इलेक्ट्रॉन होता है वह एनर्जी लेवल्स को नहीं कन्वर्ट कर पाता, एनर्जी लेवल्स को नहीं चेंज कर पाता, बल्कि वह अपने वाइब्रेशनल एनर्जी लेवल पर बदलाव कर पाता है। जो उसका मेन एनर्जी लेवल है उसमें वह कन्वर्ट नहीं हो पाता, वह उस उछलकर दूसरे एनर्जी लेवल पर नहीं कूद पाता है, लेकिन वह इतना कूदता है कि वह हमारे पास एक एनर्जी लेवल, जिसे हम नाम दे देते हैं कि यह हमारे पास vibrational energy level V is equal to zero है, तो वह एनर्जी को जब एब्जॉर्ब करता है तो सपोज कर लेते हैं कि वह V dash energy level vibrational energy level पर पहुंच जाता है। और इसी की वजह से यहां पर हमारे पास एनर्जी के पैकेट्स रिलीज होते हैं, जिसकी वजह से हमें स्पेक्ट्रम प्राप्त होते हैं और उसी स्पेक्ट्रम को ही हम कहते हैं vibrational spectrum. ठीक है, यानी कि जो हमारे पास मॉलिक्यूल्स होता है, यहां पर तो मैं कूदने से रिलेटेड बताया हूं, vibrational spectrum में क्या होता है कि जो हमारे मॉलिक्यूल्स होते हैं वो वाइब्रेट करते हैं अपने पोजीशन पर, और वो इतनी तेजी से वाइब्रेट करते हैं कि जो उनका साइड जितने बीच का उनका जो वाइब्रेशन है उन्हीं किनारे को ही हम कहते हैं v is equal to zero से we dash हम कहने लग जाते हैं। ओके, उम्मीद करता हूं आप लोग समझ गए होंगे। अब चलो यहां पर जो हमारे पास vibrational spectrum प्राप्त होगा उसको हम जिसकी सहायता से मेजर करते हैं उसी को ही हम कहते हैं vibrational spectroscopy, या फिर इंफ्रारेड रेडिएशंस की वजह से ये हो रहा है तो इसलिए हम उसको कहते हैं इंफ्रारेड स्पेक्ट्रोस्कोपी। तो अब इंफ्रारेड स्पेक्ट्रोस्कोपी को हमें पढ़ना है इस चैप्टर के अंतर्गत, तो चलिए शुरुआत करते हैं। देखो यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, मैं ऑलरेडी लिख कर लाया हूं क्योंकि हमारे पास समय थोड़ा कम है और मैं चाहता हूं कि आपको ज्यादा से ज्यादा चीजों को पढ़ा सकूं एक ही लेक्चर में, तो इसलिए मैं चीजों को लिख कर लेकर आ रहा हूं। ठीक है, Infrared spectroscopy is one of the most powerful technique which gives the possibility of chemical identification. जो हमारे पास इंफ्रारेड स्पेक्ट्रोस्कोपी होता है वह एक ऐसा पावरफुल एनालिटिकल टेक्निक होता है जिसकी सहायता से हम केमिकल का आइडेंटिफिकेशन कर पाते हैं, केमिकल कंपाउंड का हम आइडेंटिफिकेशन कर पाते हैं। ठीक है, अब यहां पर बात करते हैं कि radiations in the infrared region from, from about छिहत्तर सौ से छह हजार, अ, सिक्स गुणे टेन टू पावर सिक्स अंगस्ट्रॉम के बीच होता है। यानी कि हम जो वेवलेंथ अपना बात किए थे इंफ्रारेड रेडिएशन का, तो इंफ्रारेड रेडिएशन का जो हमारे पास वेवलेंथ होता है वो यही तो होता है, छिहत्तर सौ से छह गुणे टेन टू पावर हमारे पास सिक्स अंगस्ट्रॉम के बीच होता है। एंड ये जो हमारे पास कह सकते हैं कि ये जो हमारे पास वेवलेंथ है, या फिर मैं कहूँ ये जो हमारे पास एनर्जी है इंफ्रारेड रेडिएशंस का, वो इतना कम होता है कि उसकी वजह से हमारे पास electronic excitations in most organic molecules में हो ही नहीं पाता है। इलेक्ट्रॉनिक एक्साइटेशंस मतलब क्या कि हमारे पास एक एनर्जी लेवल से कूदकर दूसरे एनर्जी लेवल पर पहुंच ही नहीं पाता, यह कहने का मतलब है। तो इस सिचुएशन में जो हमारे पास इंफ्रारेड रेडिएशंस होते हैं causes stretching and bending of organic molecules. अब ये जो हमारे पास ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स होते हैं उनमें क्या करते हैं, ये जब इंफ्रारेड रेडिएशंस एब्जॉर्ब किए जाते हैं किसी भी मॉलिक्यूल के द्वारा या इमिट किए जाते हैं किसी भी मॉलिक्यूल के द्वारा, तो उनके जो हमारे पास ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स हैं, लेट अस सपोज कि ये हमारे पास दो एटम्स हैं एक दूसरे से एक बॉन्ड की सहायता से जुड़े हुए। तो जब हमारा यह मॉलिक्यूल एनर्जी को एब्जॉर्ब करता है, लेट अस सपोज कि ये हमारे पास ई एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लिया यह मॉलिक्यूल, तो इसकी वजह से क्या होता है कि ये दोनों ही हमारे पास जो एटम्स होते हैं वो एक्साइटेड हो जाते हैं। अब ये एक्साइटेशंस हमारे पास दो तीन प्रकार से हो सकते हैं। पहला तो ये हो सकता है कि ये दोनों ही एक दूसरे से थोड़ा दूर भागने की कोशिश करने लग जाए, क्योंकि एनर्जी बढ़ चुका है। तो कोई भी कंपाउंड अपने स्टेबल स्टेट में तब रहता है जब वह अपने एनर्जी के सबसे लोवेस्ट पॉइंट पर रहता है, ठीक है। लेकिन जब एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लेगा तो हो सकता है कि वो एक दूसरे से जो जिस बॉन्ड की सहायता से जुड़े हुए हैं, ये हमारे पास बॉन्ड है, इससे क्या करने लग जाएंगे, वो दोनों एक दूसरे को खींचने लग जाएंगे, ठीक है। या फिर दूसरा तरीका यह है, दूसरी पॉसिबिलिटी यह है कि ये एक दूसरे के विपरीत ना खींचें बल्कि ये एक दूसरे से बेंड होने लग जाएं। कहने का क्या मतलब है कि ये वाला जो मॉलिक्यूल है वह इस प्रकार का रोटेशन करने लग जाए और ये वाला मॉलिक्यूल इस प्रकार का रोटेशन करने लग जाए। दूसरे तरीके से मैं कहूं कि ये हमारे पास बेंड होने लग जाए, कुछ इस प्रकार से हमारे पास एक दूसरे से बेंड होने लग जाए, ठीक है। यहां पर रोटेशन वर्ड वैसे मैं गलत उपयोग कर लिया, यहां पर बेंडिंग वर्ड उपयोग होना चाहिए क्योंकि ये एक दूसरे से क्या हो रहे हैं, बेंड हो रहे हैं, ठीक है। उम्मीद करता हूं आप लोग समझ गए होंगे। तो इसीलिए यहां पर बोला गया है कि इंफ्रारेड रेडिएशंस की वजह से स्ट्रेचिंग एंड बेंडिंग होता है ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स का। उसके बाद अगला पॉइंट हमारे पास बोला जा रहा है कि इन ऑल ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स, जितने भी हमारे पास ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स होते हैं, the bonds which join different atoms can stretch and bend and all of them absorb infrared radiations. क्या कहता है कि जितने भी हमारे पास ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स होते हैं और उन ऑर्गेनिक ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स के बीच हमारे पास जो बॉन्ड बना होता है, अगर उस बॉन्ड का स्ट्रेचिंग हो रहा है या फिर वो बेंड हो रहे हैं, दोनों पॉसिबिलिटी में वह मॉलिक्यूल इंफ्रारेड रेडिएशंस को ही एब्जॉर्ब किया है और कोई भी प्रकार का रेडिएशन वह एब्जॉर्ब करेगा तो इस प्रकार का फिनोमिना नहीं शो कर पाता। यह बात हमेशा ध्यान में रखना। तो आपसे ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन में भी पूछा जा सकता है। क्या क्या पूछा जा सकता है? पहला तो ये पॉसिबिलिटी कि उसका हमारे पास वेवलेंथ बता दीजिए, दूसरा पॉसिबिलिटी हमारे पास रहेगा कि उसका एनर्जी बता दीजिए, तीसरा हमसे पूछा जाएगा कि स्ट्रेचिंग एंड बेंडिंग किस रेडिएशंस की वजह से होता है, तो आपको बताना है कि इंफ्रारेड रेडिएशंस की वजह से होता है। और, और केमिकल आइडेंटिफिकेशन भी पूछा जा सकता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। After absorption of infrared radiations, जब हमारे पास इंफ्रारेड रेडिएशंस का एब्जॉर्प्शन होता है तो जो मॉलिक्यूल्स होते हैं, the molecules thus give rise to close packets to close packed absorption bands known as infrared infrared absorption spectrum कहलाता है। क्या कहता है, ध्यान से सुनिएगा। कह रहा है कि हमारे पास जब इंफ्रारेड रेडिएशंस एब्जॉर्ब किया जाता है किसी मॉलिक्यूल के द्वारा तो वह एब्जॉर्प्शन बैंड को शो करने लग जाता है, और जब वह एब्जॉर्प्शन बैंड को शो करने लग जाता है तो क्या होता है, वहां पर हमारे पास रंगों का समूह दिखने लग जाता है। और चूंकि वह एनर्जी को एब्जॉर्ब करने की वजह से हमारे पास रंगों का समूह दिखाता है, और वह कौन सी एनर्जी है, इंफ्रारेड रेडिएशंस की एनर्जी है, इसलिए उसे हम क्या कहने लग जाते हैं कि इंफ्रारेड एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम हमारा कहलाने लग जाता है। उसके बाद हमारे पास अगला पॉइंट कहता है कि a number of a number of bands may be present in infrared spectrum corresponding to the characteristic functional groups. काफी अच्छा पॉइंट बोला जा रहा है, ध्यान दीजिएगा। क्या कहता है कि हमारे पास जो भी मॉलिक्यूल होता है उसका जो फंक्शनल ग्रुप होता है, कोई भी ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल है तो उसमें हमारे पास फंक्शनल ग्रुप होगा ही। जैसे let us suppose अगर हम ग्लूकोज के लिए बात कर लेते हैं तो सेकंड सेमेस्टर में आप लोग पढ़ चुके हैं कि हमारे पास जो ग्लूकोज होता है उसमें हाइड्रोक्सिल ग्रुप भी पाया जाता है, उसमें हमारे पास एल्डिहाइड ग्रुप भी पाया जाता है। ठीक है, तो उनके फंक्शनल ग्रुप के कैरेक्टरिस्टिक यानी कि गुण पर डिपेंड करता है कि कितना हमारे पास नंबर ऑफ बैंड्स मिलेगा, कितना हमारे पास रंगों का समूह मिलेगा, ये उसके फंक्शनल ग्रुप के गुण पर डिपेंड करता है। ठीक है, and bands present in the substance, और सबस्टेंस में जो हमारे पास बैंड्स बॉन्ड्स उपस्थित हैं, सॉरी बॉन्ड्स जो हमारे पास हैं कि कितने बॉन्ड्स से वह मॉलिक्यूल्स एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, उसके बॉन्ड की संख्या पर भी डिपेंड करता है। दस, इसलिए हम कह सकते हैं कि जो हमारे पास इंफ्रारेड स्पेक्ट्रम होता है किसी भी केमिकल कंपाउंड का, वह उसके फिंगरप्रिंट के आइडेंटिफिकेशन में उपयोग किया जाता है। जैसे हमारे पास हाथों में जो उंगलियां होती हैं इनके पास प्रिंट होते हैं, तो जैसे ही हम कहीं पर अपने प्रिंट को रखते हैं, उंगलियों को रखते हैं, वो हमारे पास फिंगरप्रिंट को स्कैन कर लेता है। वैसे ही हमारे पास जो इंफ्रारेड स्पेक्ट्रम होता है वह किसी भी कंपाउंड के पहचानने के लिए वह उसका फिंगरप्रिंट की तरह व्यवहार करता है। ठीक है, यानी कि हमारे पास कोई भी केमिकल कंपाउंड है उस पर हम इंफ्रारेड रेडिएशंस को डालें तो वह तुरंत ही बता देगा कि वह हमारे पास कौन सा कंपाउंड होगा। ओके, तो आप लोग क्या कर सकते हैं, इतनी चीजों को पहले स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद हम अगले पॉइंट्स को डिस्कस करते हैं।
तो अब चलिए हम बात करते हैं इंफ्रारेड स्पेक्ट्रोमीटर के अंतर्गत हमारे पास आता है units and range of infrared radiations के लिए अब हम बात करेंगे कि हमारे पास जो इंफ्रारेड रेडिएशंस होते हैं उनके पहले हम यूनिट्स को डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद हम उसके रेंज पर बात करेंगे। वैसे मैं ऑलरेडी आप सभी को वेवलेंथ का रेंज बता ही चुका हूं, ठीक है। चलिए समझने का प्रयास करते हैं। देखो सिंपल सा लॉजिक, यहाँ पर मैं स्टेटमेंट ऑलरेडी लिख चुका हूं और यहाँ पर जो लॉजिक है उसे मैं समझा देता हूं। देखो बोला जा रहा है कि हमारे पास जो इंफ्रारेड स्पेक्ट्रा होता है उसे हम फ्रीक्वेंसीज के टर्म में रिप्रेजेंट करते हैं। देखो हमारे पास जो इंफ्रारेड रेडिएशंस हैं या इंफ्रारेड स्पेक्ट्रा जो हमारे पास होगा उसके पास एनर्जी तो होगी ही, तो एनर्जी के लिए हमारे पास फार्मूला होता है एच इंटू न्यू, ठीक है। एच इंटू क्या होता है, न्यू होता है, यानी कि हमारे पास एच जहां पर प्लांक्स कांस्टेंट है और हमारे पास जो न्यू होता है वह फ्रीक्वेंसी को रिप्रेजेंट करता है। ये सभी चीजें हम ऑलरेडी जानते हैं। तो हमारे पास जो इंफ्रारेड रेडिएशंस हैं या इंफ्रारेड स्पेक्ट्रा जो हमारे पास है उसे हम जनरली फ्रीक्वेंसीज के टर्म में रिप्रेजेंट करते हैं, जो कि हमारे पास एब्जॉर्ब किए हुए फ्रीक्वेंसीज हैं। रेडिएशंस एब्जॉर्ब करने की वजह से हमारे पास फ्रीक्वेंसी भी एब्जॉर्ब कर रहे हैं, इसीलिए मैं कह सकता हूं वेवलेंथ की तुलना में, यानी कि हम ऐसा समझने का प्रयास करिएगा कि हमारे पास जो एनर्जी है उसे हम जब भी कैलकुलेट करेंगे तो हम फ्रीक्वेंसीज के टर्म में कैलकुलेट करेंगे, ना कि इसे हम ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं जो कि सी अपॉन में लैम्डा। तो हमारे पास या वेवलेंथ के टर्म में हमारे पास एनर्जी आ चुकी है, तो इस वाले नोटेशन का हम कम उपयोग करते हैं, इस वाले नोटेशन का हम ज्यादा उपयोग करते हैं। ये बात बोली जा रही है। क्यों ऐसा, क्यों लॉजिक है? तो लॉजिक सिंपल सा है कि हमारे पास जो एनर्जी है वह फ्रीक्वेंसी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, तो हम जैसे ही फ्रीक्वेंसी के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे वैसे ही हम उसके एनर्जी के बारे में जानकारी प्राप्त कर लेंगे। अदरवाइज हमें या जो हमारे पास वेवलेंथ है वह वेवलेंथ हमारे पास एनर्जी के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, तो हम वेवलेंथ को पहले कैलकुलेट करेंगे, उसका इन्वर्स हम निकालेंगे, उसके बाद हमें एनर्जी के बारे में पता चलेगा। तो इस ची-, इन चीजों में थोड़ी सी कठिन हो सकती है, ठीक है, इसलिए ऐसा किया गया है। अब यहां पर देखिए क्या बात बोली जा रही है कि this is due to the reason that frequency is directly proportional to the energy of the radiation, जो कि मैं ऑलरेडी समझा चुका हूं। And the most common unit used in infrared study is wave number. काफी अच्छे पॉइंट्स यहां पर मेंशन किए गए हैं कि हमारे पास जो वेव नंबर होता है जिसे हम न्यू बार से रिप्रेजेंट करते हैं, जिसका मात्रक सेंटीमीटर इनवर्स होता है, यानी कि पर सेंटीमीटर में हमारे पास नंबर ऑफ वाइब्रेशंस कितने हो रहे हैं वही हमारे पास वेव नंबर को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। तो हम मोस्ट ऑफ द चांसेस ये होते हैं कि हमारे पास जो इंफ्रारेड स्टडी होता है उसमें हम वेव नंबर का ज्यादा उपयोग करते हैं, ना कि फ्रीक्वेंसी का, ना कि वेवलेंथ का। वेव नंबर का ज्यादा उपयोग होता है। चलिए वेव नंबर का जो हमारे पास रिलेशन होता है मैं ऑलरेडी बता चुका हूं कि यह होता है हमारे पास nu bar is equal to one upon lambda. लेकिन यहां पर जो हमारे पास लैम्डा होता है वह हमारे पास होता है माइक्रॉन में, ठीक है। अब ये जो हमारे पास माइक्रॉन में होता है तो हमारे पास एक माइक्रॉन इज इक्वल टू हमारे पास होता है, या फिर मैं कहूं एक म्यू इज इक्वल टू हमारे पास होता है ten to power minus four centimetre होता है। और हम जानते हैं कि हमारे पास जो वेव नंबर होता है वह सेंटीमीटर इनवर्स होता है, तो हमें इसको भी किसमें बदलना पड़ेगा, सेंटीमीटर में बदलना पड़ेगा। तो सेंटीमीटर में बदलने के लिए हम क्या करेंगे, ten to power minus four से लैम्डा में मल्टीप्लाई करेंगे, जिसे हम ऊपर ले जाएंगे तो हमारे पास ten to power plus four हो जाएगा, और ये हमारे पास किस में आ चुका है, सेंटीमीटर इनवर्स में आ चुका है।
उम्मीद करता हूं इतनी चीजें आप लोगों को समझ में आ चुकी होंगी, कोई भी दिक्कत नहीं हुई होगी, ठीक है। सिंपल सा लॉजिक है, बहुत ही आसान सा लॉजिक है कि हम अपने इंफ्रारेड रेडिएशंस को किस में रिप्रेजेंट करते हैं, ये बात उसकी पूछी गई है, यूनिट के बारे में हमने बात किया। अब हम बात कर लेते हैं कि इसका जो रेंज होता है इंफ्रारेड रेडिएशंस का वो क्या होता है। तो इंफ्रारेड रेडिएशंस जो हमारे पास होते हैं उनका जो रीजन होता है उसे हम तीन टाइप में डिवाइड करते हैं, तीन ही प्रकार से मोस्टली डिवाइड किया जाता है। पहला हमारे पास होता है नियर इंफ्रारेड रीजन। जो हमारे पास नियर इंफ्रारेड रीजन होता है इसका जो हमारे पास रेंज होता है ये हम बात करेंगे तो it is region, it is the region which extends from 0.8 to 2.5 micrometer होता है, ठीक है, म्यू मीटर या माइक्रोमीटर भी हम कह सकते हैं। तो यहां पर हमारे पास जो माइक्रोमीटर है वह हमारे पास कितना है, 0.8 टू 2.5 हमारे पास इसका रेंज है जो हमारे पास नियर इंफ्रारेड रीजन है, ठीक है। ये आप लोग अगर रिटर्न वाले बच्चे हैं जिनके एग्जाम रिटर्न पैटर्न पर होंगे तो वो तो आप लोगों को याद करना ही पड़ेगा, और जिनके एग्जाम ऑब्जेक्टिव पैटर्न पर होंगे वो तो खास करके याद कर लेंगे, क्योंकि आपसे पूछा जा सकता है कि हमारे पास जो नियर इंफ्रारेड रीजन होता है वह कितने से कितने बीच का होता है। तो ये हमारे पास तो वेव नंबर के रेफरेंस में ये है, और ये हमारे पास किसके वेवलेंथ के रेफरेंस में है या फ्रीक्वेंसी के रेफरेंस में मैं कह सकता हूं, ठीक है। और यहां पर ऐसा ही हमारे पास जो फार इंफ्रारेड रीजन है, ठीक है, जो हमारे पास फार इंफ्रारेड रीजन है इसका भी रेंज यहां पर मेंशन कर दिया गया है, आप लोग देख सकते हैं, और यहां पर इसका वेव नंबर के टर्म में रिप्रेजेंट किया गया है। और साथ ही साथ यह भी ख्याल रखिएगा कि जो हमारे पास नियर इंफ्रारेड रीजन होता है उसे हम कहते हैं वाइब्रेशन, वाइब्रेशन रोटेशन रीजन भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? नियर इंफ्रारेड रीजन को वाइब्रेशन रोटेशन रीजन भी कहा जाता है, आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। और जो हमारे पास फार इंफ्रारेड रीजन होता है उसे हम रोटेशन रीजन केवल कहते हैं। तो आप लोग समझ जाएंगे कि हमारे पास नियर जब वर्ड उपयोग हुआ तो उसमें वाइब्रेशन जुड़ गया, अगर फार वर्ड उपयोग हुआ तो उसमें वाइब्रेशन हट जाएगा और केवल रोटेशन रीजन रहेगा। और हमारे पास जो ऑर्डिनरी इंफ्रारेड रीजन होता है वो हमारे पास सिंपल सा होता है कि उसका हमारे पास ये उसका रेंज है और इसे हम किसी और नाम से नहीं जानते हैं, ठीक है। यानी कि 4000 से छह सौ सड़सठ सेंटीमीटर इनवर्स इसका रेंज होता है। और इसका अगर फार इंफ्रारेड रीजन के लिए बात किया जाए तो छह सौ सड़सठ से 50 सेंटीमीटर इनवर्स होता है। और जो नियर इंफ्रारेड रीजन होता है वह हमारे पास बारह सौ, बारह हज़ार पाँच सौ से लेकर चार हज़ार सेंटीमीटर इनवर्स होता है। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि ये आपसे कई बार पूछ लिया जाता है, ठीक है। ये आपको शॉर्ट आंसर में भी देखने को मिल सकता है कि हमारे पास इंफ्रारेड रीजन को तीन प्रकार से डिवाइड किया जाता है या फिर उसके बारे में पूछ लिया जाता है कि इससे कैसे प्रकार से क्लासिफाइड किया जाता है, ठीक है। तो आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये हमने units and range of infrared radiation पर बात कर लिया। अब चलिए अगले पॉइंट पर हम बात करते हैं। अब चलिए अपने कॉपी में हेडिंग डालिए टाइप्स ऑफ मॉलिक्यूलर वाइब्रेशंस पर अब हम बात करने वाले हैं। देखो हमने यह बात कर लिया कि हमारे पास जो इंफ्रारेड रेडिएशंस होते हैं उनकी वजह से जो हमारे पास मॉलिक्यूलर वाइब्रेशंस होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं ये बात। कौन कौन सा? एक हमारे पास होता है स्ट्रेचिंग, दूसरा होता है हमारे पास बेंडिंग, ठीक है। मैंने आप सबको बताया था कि ये स्ट्रेचिंग होगा और ये एक दूसरे के अगेंस्ट जब मुड़ेंगे या रोटेट करेंगे एक दूसरे के अगेंस्ट, तब उसे हम कहते हैं बेंडिंग, और अगर ये दोनों ही एक, एक ही दिशा में रोटेट करेंगे तो उसे हम रोटेटिंग कहते हैं। ये बातें हम ऑलरेडी जानते हैं। चलिए यहाँ पर हम बात कर लेते हैं, तो इसलिए मैं एक सेंटेंस लिख देता हूं कि there are, there are two types of, there are two types of क्या है हमारे पास मॉलिक्यूलर वाइब्रेशंस है। ठीक है, तो ये लाइन आप लोग लिख सकते हैं। वैसे भी ये सभी चीज़ें आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है, मतलब ये वाला लाइन तो आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है, ये आप लोग बस समझेंगे तो भी लिख सकते हैं। ठीक है, यानी कि हमारे पास जो माइक्रो, अ, मॉलिक्यूलर वाइब्रेशंस होते हैं वो हमारे पास दो प्रकार के होते हैं। सबसे पहला हमारे पास आता है स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन, दूसरा हमारे पास आता है बेंडिंग वाइब्रेशन। तो स्ट्रेचिंग, अ, स्ट्रेचिंग वाइब्रेशंस जो होते हैं वो क्या होते हैं? The atoms in a molecule are always in motion. जो हमारे पास कोई भी मॉलिक्यूल अगर हम लेते हैं तो उसमें जो हमारे पास एटम्स होते हैं वो हमेशा क्या करते हैं, मोशन कर रहे होते हैं, गति कर रहे होते हैं, चाहे वो किसी भी दिशा में कर सकते हैं। तो हम सपोज कर लेते हैं कि हमारे पास एक डायटोमिक मॉलिक्यूल है जिसमें हमारे पास एक एटम है लेट अस सपोज ए, और दूसरा एटम हमारे पास लेट अस सपोज बी है। ठीक है, ये दोनों एक दूसरे से एक बॉन्ड की सहायता से जुड़े हुए हैं। ओके, अब ध्यान से सुनिएगा, तो जब हम स्ट्रेचिंग करेंगे यानी कि the only vibration which can occur in such a molecule are the compression और extension along the A B bond. क्या कहता है कि हमारे पास जो ऐसे मॉलिक्यूल होते हैं इनमें केवल एक ही प्रकार का हमारे पास वाइब्रेशन एग्जिस्ट करता है, वो होता है कंप्रेशन हो जाए या तो एक्सटेंशन हो जाए ए बी बॉन्ड के बीच में। यानी कि हमारे पास ये जो बॉन्ड है हमारे पास ए और बी के बीच, या जो ब्लैक लाइन से आप सभी को रिप्रेजेंट करता हुआ दिखाया गया है, ये या तो स्ट्रेच हो जाए, ठीक है, एक पॉसिबिलिटी तो ये है कि ये दोनों ही क्या हो, एक दूसरे से स्ट्रेच हो जाए, और दूसरी पॉसिबिलिटी ये है कि हमारे पास ये एक बॉन्ड ए, ये एक मॉलिक्यूल है ए, ये हमारे पास दूसरा मॉलिक्यूल है बी, और ये दोनों एक दूसरे से एक बॉन्ड की सहायता से जुड़े हुए हैं। तो क्या हो जाए, या तो ये दोनों ही हमारे पास एक दूसरे से कंप्रेस होने लग जाएं। तो ऐसे सिचुएशन में जो हमारे पास, जो हमारे पास वाइब्रेशन प्राप्त होगा उसी को ही हम कहते हैं स्ट्रेचिंग वाइब्रेशंस। ठीक है, अब ये जो वाइब्रेशंस होते हैं हमने फिलहाल दो मॉलिक्यूल के लिए बात किया, सॉरी दो एटम के लिए हमने बात किया। अगर दो से अधिक एटम पाया जाए तब क्या होगा, तो उसके लिए हम बात करने वाले हैं। तो हमारे पास कुछ छोटे-छोटे डिफिनीशंस हैं, आप सभी से पूछ लिया जाता है। When the stretching and compression occurs in a symmetrical fashion, क्या कहता है, ध्यान से सुनिएगा, मैं समझाता हूं इसे। ठीक है, देखो कह रहा है कि हमारे पास लेट अस सपोज कि ये एक मॉलिक्यूल है, ये दूसरा मॉलिक्यूल है, ये हमारे पास तीसरा मॉलिक्यूल है। ठीक है, सॉरी तीसरा एटम है, ये तीनों एटम एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। लेट अस सपोज कि अगर हम बात कर लेते हैं कि हमारे पास एक कार्बन एटम है जो एक ऑक्सीजन एटम से जुड़ा हुआ है, एक और ऑक्सीजन एटम से जुड़ा हुआ है, ऐसे भी कह सकते हैं। और एक से तीन एटम से भी अधिक मॉलि अधिक एटम वाला भी अगर हम मॉलिक्यूल लेंगे तो वहां पर एक और बॉन्ड इधर जुड़ा रहेगा। ठीक है, ध्यान सुनिएगा मेरी बात को। तो ये एक प्रकार से हमने स्ट्रक्चर ड्रा किया। एक प्रकार से हमारे पास ऐसे भी स्ट्रक्चर ड्रा हो सकता है कि ये हमारे पास दो एटम हो गया, ये तीसरा एटम हो गया।
और ये तीनों एटम भी हमारे पास एक दूसरे से बॉन्ड की सहायता से जुड़े ही हुए हैं। और सपोज कर लेते हैं कि इसमें और भी हमारे पास एटम से जुड़े हैं जो कि इधर बॉन्ड से जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम बात कर रहे हैं स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन के लिए। तो एक पॉसिबिलिटी तो यह है कि ये दोनों ही एटम्स जो इस बॉन्ड से जुड़े हुए हैं ये अपनी तरफ स्ट्रेच हो जाए, यानी कि हमारे पास क्या कहने का तरीका है कि ये एक मॉलिक्यूल है और ये दो मॉलिक्यूल इससे जुड़े हुए हैं, ये दोनों ही मॉलिक्यूल अपने आप को बाहर की तरफ खींच रहे हैं, ठीक है। तो इस सिचुएशन में जो हमारा बॉन्ड होगा वह क्या होगा, वह स्ट्रेच हो जाएगा। और दूसरा पॉसिबिलिटी यह है कि हमारे पास एक मॉलिक्यूल इसको बाहर की तरफ खींचे, एक एटम इसको बाहर की तरफ खींचे, दूसरा एटम हमारे पास इसको अंदर की तरफ खींचे, ये एक पॉसिबिलिटी है। तो यानी कि एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि हमारा एक मॉलिक्यूल बाहर की तरफ खींच रहा है लेकिन एक मॉलिक्यूल अंदर की तरफ उसको दबा रहा है, सॉरी एक एटम उसको अंदर की तरफ दबा रहा है। तो ये दूसरी पॉसिबिलिटी हुई। तीसरी पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है कि हमारे पास दोनों ही मॉलिक्यूल उस मॉलिक्यूल को अंदर से दबा रहे हैं, तो ये दू-, दूसरी पॉसिबिलिटी, ये तीसरी पॉसिबिलिटी हुई। यानी कि इस सिचुएशन में हमारे पास कंप्रेशन हो रहा है, इस सिचुएशन में हमारे पास एक्सटेंशन हो रहा है, और इस सिचुएशन में हमारे पास कंप्रेशन और एक्सटेंशन दोनों हो रहा है, सॉरी, ठीक है, इस सिचुएशन में हमारे पास कंप्रेशन और एक्सटेंशन दोनों हो रहा है। ओके, अब चलो यहाँ पर हम बात करते हैं। तो जब हमारे पास कोई भी एक प्रकार का हो, या फिर कंप्रेशन हो या फिर एक्सटेंशन हो, तो ऐसा सिचुएशन में हम कहेंगे उस स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन को सिमेट्रिक स्ट्रेचिंग कहते हैं। क्या कहते हैं? सिमेट्रिक स्ट्रेचिंग। और जब दोनों ही प्रकार का उसमें पाया जाने लग जाए तो उसे हम कहते हैं एसिमेट्रिक स्ट्रेचिंग। ठीक है, उम्मीद करता हूं आप लोग समझ गए होंगे। तो यहां पर मैं इसको नाम भी दे देता हूं क्योंकि ये आपको फिगर बनाना भी है, सिमेट्रिक स्ट्रेचिंग, स्ट्रेचिंग एंड हमारे पास ये जो है ये हमारे पास है एसिमेट्रिक स्ट्रेचिंग। ठीक है, तो ये हमने बात कर लिया कि हमारे पास क्या है, हमने बात कर लिया कि हमारे पास स्ट्रेचिंग वाइब्रेशंस क्या होते हैं। अब हमें बात करना है कि हमारे पास बेंडिंग वाइब्रेशंस क्या होते हैं, तो उसे हम अगले लेक्चर में कवर कर लेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अभी काफ़ी सारे टॉपिक्स इसमें हैं। अभी तो हमारे यहाँ पर हमारा यह पहला लेक्चर है जिसमें हम vibrational spectrum पर बात किए हैं, तो और भी धीरे धीरे करके लेक्चर्स आप सभी को प्रोवाइड करता जाऊँगा। बहुत सारे टॉपिक्स हैं इसके अंतर्गत, मैं कोशिश करूँगा कि आठ से दस लेक्चर में कंप्लीट करा दूँ। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर लाइक करिएगा, कमेंट करके बताइएगा कि आप सभी को लेक्चर समझ में आया है या नहीं। अगले लेक्चर्स को नोटिफिकेशन पाने होंगे तो सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को जरूर ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो हम सब मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में, लेकिन पूरे प्लेलिस्ट का लिंक आप सभी को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उन सभी लेक्चर को जाकर चेकआउट कर लीजिए, अपने तैयारी को बेहतर बनाइए। तो हम सब मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक पढ़ते रहिए, संघर्ष करते रहिए और सफल होते रहिए।